हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो आज हम बताने वाले हैं BBMKU semester 6 core 13 MCQ question political set. शायद आप सभी का एग्जाम है, ठीक है। तो हम, हम आपको सब 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, 10 most important MCQ question बताएंगे जो आपको एग्जाम में बहुत ही आसानी से और बहुत ही क्वेश्चन लड़ जाएगा, ठीक है। 10 क्वेश्चन में ही बहुत क्वेश्चन चांसेस है कि लड़ जाएंगे। इसके पहले भी मैंने दिया था Core 14 का, ठीक है, तो वो भी बहुत सारा मैच किया था, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से हम एक Core 13 का भी MCQ क्वेश्चन दे रहे हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। बस 10 क्वेश्चन है जो कि आप सभी को देख लेना है या तो फिर सुन लेना, ठीक है। और ऑप्शन दिया रहेगा आपका, अगर तो ऑप्शन में टिकट लगा देना, अगर ऑप्शन नहीं दिया रहेगा तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। हो सकता है ऑप्शन वाला भी दे, ऑप्शन हटा भी दे, तो ये सब चीज़ें आपको खुद मेंटेन करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है व्यवहारवाद के पिता कौन है? तो जे बी वाटसन है, जे बी वाटसन है, ठीक है। व्यवहारवाद के पिता कौन है? जे बी वाटसन। आपको 2 से 3 बार इसको देख लेना है, ठीक है। उसके बाद ऑलरेडी आपको याद हो जाएगा और ये आपको जब एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं तब भी पढ़ सकते हैं या तो फिर अभी पढ़ सकते हैं, इसलिए मैंने इसको लास्ट में बताया ताकि आपको दिमाग में सेट रहे, ठीक है। दूसरा, प्राचीन काल में राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन कहाँ शुरू हुआ था? तो यूनान में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? प्राचीन काल में राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन कहाँ शुरू हुआ था? अध्ययन कहाँ शुरू हुआ था? यूनान में। कहाँ पे इसका अध्ययन शुरू हुआ था? यूनान में हुआ था, ठीक है। तीन, तीसरा है पॉलिटिक्स किसने लिखा? पॉलिटिक्स किसने लिखा? अरस्तु। पॉलिटिक्स किसने लिखा? अरस्तु लिखा, ठीक है। चौथा, दो परंपरावादी राजनीतिक सिद्धांतवादी के नाम लिखे, एक प्लेटो अरस्तु, प्लेटो अरस्तु, ठीक है। ये दोनों क्या है? दो परंपरावादी राजनीतिक सिद्धांत के नाम है, ठीक है, प्लेटो और अरस्तु। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेंगे हम लोग पांचवा क्वेश्चन नंबर का, ठीक है। पांचवा नंबर में बोल रहा है कि धारा 370 कब हटाया गया था, ठीक है। धारा जो 370 था वह कब हटाया गया था? तो ये हटाया गया था 5 अगस्त 2019 में, ठीक है। अगर आपको 5 अगस्त नहीं याद रहता है तो आप लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं 2019, ठीक है, क्योंकि एक नंबर का रहता है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने देख लिया कि धारा कब हटाया गया, 5 अगस्त 2019 में हटाया गया। उसके बाद छठा क्वेश्चन का बात करें तो इसमें लिखा गया है किसे व्यवहारवादी परंपरा के सूत्रपात का प्रेरणा कहा जाता है, यानी किसे व्यवहारवादी परंपरा के सूत्रपात का प्रेरणा प्रेरणा कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया जाएगा इसका करेक्ट आंसर डेविड ईस्टन। किससे कहा जाता है? डेविड ईस्टन, ठीक है। सातवां है किसने उत्तर व्यवहारवादी परंपरा का उद्घाटन किया है? किसने जो था वो उत्तर व्यवहारवादी का परंपरा का उद्घाटन किया था? तो इसका भी है डेविड ईस्टन। किसने? David Easton. व्यवहारवाद और उत्तर व्यवहारवाद दोनों का कौन है? डेविड ईस्टन है, ठीक है। चाहे वो व्यवहारवाद पूछे चाहे उत्तर व्यवहारवाद पूछे, दोनों का जो उद्घाटन है वह डेविड ईस्टन ने ही किया था। आठवां है न्यू एस्पेक्ट्रस ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक कौन है, ठीक है। जो न्यू एस्पेक्ट्रस ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक कौन है, ये जो बुक है उस बुक का लेखक कौन है? तो चार्ल्स ई मरियन है, ठीक है, चार्ल्स ई मरियन है। किसका? New aspects of politics book जो है उसका लेखक चार्ल्स ई मरियन है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है।
नाइन नंबर, किसने राजनीतिक सिद्धांत का पतन का बात कहा? कौन सा ऐसे लेखक विद्वान थे जो कहा राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो गया है? इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी जो कि आपको सबको पढ़ के जाना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डेविड ईस्टन जो है, किसका हो जाएगा? David Easton. दसवां, किस विश्वविद्यालय के अंतर्गत व्यवहारवादी क्रांति का विकसित हुआ? किस विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो है वह व्यवहारवादी क्रांति विकास हुआ? तो ये है शिकागो विश्वविद्यालय। कौन सा? शिकागो विश्वविद्यालय। तो ये ten most important MCQ question है जो कि आपको सबको देख करके जाना, और मुझे उम्मीद है कि आप सभी का एग्जाम बहुत ही अच्छा जाएगा। सो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।